गाईस क्या होता अगर हजारों मिलियन साल पहले एक्जिस्ट करने वाले ये जानवर अगर आज भी इस धर्ती पर जिंदा होते तो सायद हम इनसान इतना विकास नहीं कर पाते और आज भी हम इनसान आज से लगभग 6-7 मिलियन साल पहले पीछे चल रहे होती तो हेलो गाईस मैं हूँ विकास और आपका हमारे इस वीडियो में स्वागत है और आज के वीडियो में हम आपको बतलाएंगे दुनिया के तीन सबसे खतरनाक जानवर के बाड़े में जो आज से लगभग करोरों साल पहले हमारी सधर्ती से पूरी तरह विलूपत हो गए गाईस जब भी हम पानी में रहने वाले सबसे खतरनाक जीव की बात करते हैं तो हमारे मन में एक ही ख्याल आता है वो है सार्की जो आज के समय की सबसे खतरनाक जीव मानी जाती है लेकिन हम आपको बतला दे कि एक मेगलाडोन सार्क के ही परिवार की सबसे खतरनाक और खु जो आज के समय की सार्क से कई गुना जादा है इतना ही नहीं एक मेंगलाडोन वजन के मामले में एक किलो ग्राम से लेकर 2000 किलो तक के हुआ करते थे और इनके दाथ तो भाई साब आतंक ही मचा दिया करते थे आपको बतला दे कि एक मेंगलाडोन की दाथ 5 से 7 इंच तक कर दे और आपकी मांस को बोटी बोटी करके निगल जाए आपको पता ही नहीं चलता लेकिन अच्छी बात यह है कि ये मेंगलाडोन आज से लगभग 2.6 मिलियन साल पहले ही इस धरती से पूरी तरह विलूपत हो गए नंबर 2 टाइटेनो बुआ जो धरती के जीवनी तिहा का सबसे बड़ा साप हुआ करता था आपको बतला दे कि आज से लगभग 58 मिलियन साल पहले विलूपत हो चुके ये टाइटेनो बुआ 42 फिट लंबे और वजन में 1000 किलो ग्राम तक के हुआ करते थे और इतना ही नहीं ये टाइटेनो बुआ रफतार के मामले में भी कुछ कम नहीं थे आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये टाइटेनो बुआ 20 से लेकर 80 किलो मिटर परती घंटे के रफतार से रेंगने में पूरी तरह से सक्सम थे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि भले ये टाइटेनो बुआ जहरीले नहीं हुआ करते थे लेकिन फिर भी इंटोप्टरस डेकोड हैंसीस जो समुन्द रिस्तर पर रहने वाले इस धरती के सबसे बड़े बिच्छु हुआ करते थे जो इतने खतरनावर गाईज ये थे हमारी धरती के इतिहास में आये हुए तीन सबसे खतरनाक जानवर गाईज आपको इन जानवरों में से कौन सा जानवर सबसे खतरनाक लगा हमें कोमेंट में जरूर बताईएगा और यदि आप ऐसे ही वीडियोज देखना चाहते हैं तो हमारी इस चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज मिलते रहे